प्रधान मंद्क वरीलवार की नमस्व मांजली, मेर मां पंड़कंचित अमकुट्राव में, आवर मैं जट्पी हाई स्कूल उपरावल्ली अंकापलिट्रिस्टिक्ट आंगरो प्रदेश में सिख्षक्तूं। सर, मैरा आपसे जट्प्रश्ण है की एक शिप्षके रूप में मैं किन तरिकों से अपने चात्रों को परिक्षर देने में तनाव उस्ट बानाने में मदत कर सकता हूं। खुरपियाल इस पर मैरा मांगदश्चिन पीचे धन्यवाच। धन्यवाद सर, भारत के पूर्व में चाय बागानों तथा सुन्दर परवतिय प्रदेश, ब्रह्म पुत्र की भूमी, असम के शिफ सागर स्थित, हाशारा हाई स्कूल से एक टीचर, बंटी मेधी जी, जो की सभागार में उपस्थित है, प्रधान मंत्री जी से एक पूछिये, नमस्कार, Honorable Prime Minister Sir, I am Bonti Medhi, a teacher from Sipshagar Dristik Assam, my question is, what should be the role of a teacher in motivating students, please guide us, thank you. धन्यवाद माम, प्रधान मंत्री जी, क्रिपया, आंद्रप्रदेश के संगी शिक्षक, श्री संपत्राव जी, और सभागार में उपस्थे शिक्षिका, बंटी मेधी जी द्वारब पूछे गये इन प्रशनों में, वे परिक्षा के समय, शिक्षकों की भूमिका के विश कीजिए, पहले तो मैं समयता हूँ, जो संगीत के टीचर है, वो तो अपने क्लास नहीं, पूरी स्कूल के बच्चों का तनाव खतम कर सकते हैं, संगीत में वो सामर्त है, हाँ, अगर हम कान बंद करकर के संगीत में बैटे हैं, कभी-कभी ऐसा होता है, कि हम होते हैं, संगीत बचतो रहा है, लेकिन हम कहीं और होते हैं, और इसलिए हम उसका आनन्द अनुभव नहीं कर पाते हैं, कि मैं समझता हूं कि किसी भी टीचर के मन में, जब ये विचार आता है कि मैं स्टूडन के इस तनाव को कैसे धूर करूं, मैं हो सकता है, मैं गलत हूँ, लेकिन शायद मुझे लगता है कि टीचर के मन में परिच्छा का कालखंड है, अगर टीचर और स्टूडन का नाता परिच्छा के कालखंड का है, तो सबसे पहले वो नाता करेक्ट करना चाहिए, आपका स्टूडन्ट के साथ नाता, जैसे ही आप पहले दीन, वर्ष के प्रारम में पहले दीन, क्लास्रूम में एंटर करते हैं, उसी दिन से एक्जाम आने तक, आपका नाता दिरंतर बढ़ते रहना चाहिए, तो शायर परिच्छा के दिनों में तनाव की नौबत ही नहीं आएगी, आप सोचिए, आज मोबाइल का जमाना है, स्टूडन्ट के पास भी आपका मोबाइल हो गई होगा, क्या कभी किसी स्टूडन्ट ने, आपको फोन किया है, कॉल पर कॉंटेक किया है, कि मुझे ये तकलीफ हो रही है, मैं चिंता में हूँ, कभी नहीं किया होगा, क्यों? क्योंकि उसे लगता ही नहीं है, कि मेरी जिन्दगी में आपका कोई विशे स्थान है, उसको लगता है कि आपका मेरा नाता सब्जेक्ट है, मैट्स है, केमिस्ट्री है, लेंगवेज है, जिस दिन आप सिलेबस से आगे निकर करके उससे नाता जोड़ोगे, तो वो अपनी छोटी मोटी दिक्कतों के समय भी जुरूर आप से अपनी मन की बात करेगा, अगर ये नाता है, तो एक्जाम के समय तनाव की स्थिती पैदा होनी की संभावना ही खतम हो जाईगी, आपने कई डॉक्टर्स देखे होंगे, उन डॉक्टर्ण में डिगरी तो सब के पास होती है, लेकिन कुछ डॉक्टर्स जो जनरल प्राक्टिशनस होते हैं, वो ज्यादा सफल इसलिए होते हैं कि पेशन्ट आकर के जाने के बाद, एकाद दिन के बाद फिर उसको फोन करते हैं, कि भई आपने वो दबाई ठीक से ले ली थी, कैसा है आपका, वो दूसरे दिन अपने अस्पता लाएगा तब तक इंतजार करने के बजाए बीच में एकाद बार बात कर लेते हैं, और वो बॉर्णिंग होता है न, वो उसको आधा ठीक कर देता है, आप में से, कोई टीचर ऐसे हैं, मान दिजे किसी बच्चे ने बहुत अच्छा किया, और जाकर के उसे परिवार में बैठ करके कहा, भई, आज तो मैं मिठाई खाने आया हूँ, आपके बच्चे ने इतना शांदार कर दिया, आज आपसे मिठाई खाऊगा, आपको कल्पना आती है कि उस माभाप को, जब आप बच्चे ने तो बताई होगा घर में जाकर के, क आज मैं यह करके आया हूँ, लेकिन एक टीचर खुच जगर के गर बताता है, तो उस परिवार में टीचर का आना, टीचर का बताना, उस बच्चे को भी ताकत देगा और परिवार भी, कभी और कुछ सोचता होगा, जब टीचर ने आके कहा, तो परिवार भी सोचा है, या एक दम से माहूर बदन जाएगा, और इसलिए पहली बात यह है, परिशा के समय तनाव दूर करने के लिए क्या करना, उसके लिए तो मैंने बहुत कुछ कह चुका हूँ, मैं उसको रिपीट नहीं करता हूँ, लेकिन अगर वर्ष भर आपका उसके थाफ नाता रहता है, मै तो उनकी शादी हो गई हो गई, क्या कोई आपका स्टूरेंट अपना शादी का कार देने आया था क्या, 99% टीचर मुझे कहते हैं, नहीं कोई स्टूरेंट नहीं आया, मतलब हम जॉब करते थे, हम जिन्दगी नहीं बदलते थे, टीचर का काम जॉब बदलना नहीं है, टीचर का काम जॉब करना नहीं है, टीचर का काम जिन्दगी को सबारना है, जिन्दगी को सामर्थ देना है, और वही परिवरतन लाता है, धन्यवाद,